मर्यादा से बने अचार और मुरब्बे या जैम का सेवन करने से महाहिंसा होती है, क्योंकि उसमें जीवों की उत्पत्ति बहुत अधिक हो जाती है। इसीलिए घर में शुद्ध और ताज़ा मर्यादित जैम और मुरब्बा या अचार बनाएँ और उसी का सेवन करें। जय जिनेंद्र, स्वागत है आपका जैन शुद्ध व्यंजन में। आज हम बनाने जा रहे हैं मीठे चटपटे फ्रूट जैम और वेजिटेबल जैम। तो आइए देखते हैं हम विभिन्न प्रकार के अलग-अलग फ्रूट से किस तरह से जैम बनाना बना सकते हैं। तो आज हम प्लम का जैम बनाएँगे और उसी तरीके से आप अन्य जैम भी बना सकते हैं। हमने लिए हैं 250 ग्राम प्लम, जिनको हमने या प्लम यानी हमने लिए आलू बुखारे, जिसको हमने गुठलियाँ निकाल कर उसे अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है और इसे मिक्सी में अच्छा बारीक महीन ग्राइंड कर लिया है। देखिए, इसे हमें छानने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत महीन हमने ग्राइंड कर लिया है, लेकिन फिर भी यदि आप चाहें तो उसे छान कर डाल सकते हैं, लेकिन इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। हमने इसमें डाली है 50 से 75 ग्राम शक्कर, यानी दो बड़े चम्मच, या फिर अपने स्वाद के अनुसार फलों की प्रकृति के अनुसार इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ज़्यादा मीठे फल होंगे तो उसमें कम शुगर डलेगी, खट्टे फल होंगे तो थोड़ी सी ज़्यादा शुगर डलेगी। तो इस तरीके से हमने उसमें शुगर ऐड करके हमने कढ़ाई में उसको अच्छी तरीके से गाढ़ा करते जाना है। लगातार चलाते रहे, इसे रोके नहीं जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। और इसे चेक कर ले, यदि ये बहने लगे प्लेट पे तो उसे और थोड़ा सा पकाएँ, वरना ये हमारा जैम तैयार हो जाएगा जब ये थिक हो जाएगा। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा लेमन जूस यानी नींबू का रस। तो ये खट्टा मीठा हमारा आलू बुखारे का जैम तैयार हो गया है। इसी तरह हम बनाएँगे एप्पल का भी जैम, इसी तरह सेम प्रोसेस से बनाएँगे। और अंगूर का भी हम इसी तरीके से बना सकते हैं, खरबूजे का हम बना सकते हैं, नाशपाती का, सारे फ्रूट्स का, मैंगो का भी बहुत अच्छा टेस्टी लगता है, कच्चे आम का भी बहुत अच्छे से बन जाता है। तो हम सेम प्रोसेस से किसी भी फ्रूट्स का इस तरीके से जैम बना सकते हैं और उसका आप ताज़ा बनाएं और ताज़ा उसका उपयोग करें। एक ही दिन की उसकी मर्यादा होती है। इसी के साथ हम वेजिटेबल्स का भी जैम बना सकते हैं। जो भी आपको वेजिटेबल पसंद है आप उस तरीके से ग्राइंड कर लीजिए और कढ़ाई में थोड़ा सा उसे गाढ़ा कर लीजिए और उसके अंदर हम उसे नमकीन चटपटा बनाने के लिए उसमें डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला थोड़ा सा चुटकी भर सेंधा नमक डाल, चुटकी भर डालेंगे उसमें लाल मिर्ची पाउडर और डालेंगे नींबू का रस। तो इस तरीके से ये हमारा चटपटा वेजिटेबल का भी बन जाएगा जैम। देखिए, इसमें जो अनार होता है, अनार रेड कलर होता है और ये जैम में बहुत ही अच्छा कलर देता है।
तो अनार के रस को हम किसी और फ्रूट्स के साथ भी मिलाकर बना सकते हैं उसमें कलर्स के लिए। तो देखिए, वैसे फ्रूट्स जो मिक्स फ्रूट जैम होता है वह ज़्यादा स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता है, क्योंकि सभी फ्रूट्स की अलग-अलग प्रकृति होती है। लेकिन यदि आप एक ही प्रकृति के फ्रूट्स को मिक्स करते हैं तो आप इस तरीके से मिक्स फ्रूट जैम भी बना सकते हैं और चटपटा वेजिटेबल जैम भी। जय जिनेंद्र।